मेरे प्यारे यूट्यूब दर्शकों, आप सभी कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी बेहतर होंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपकी परीक्षा 28 दिसंबर से नहीं 25 जनवरी से ही होगी। बहुत सारे बच्चे अभी भी कंफ्यूज्ड हैं कि सर पीआईबी फैक्ट्स आया है, जिसने इस सर्कुलर को जो वायरल हुआ और जो वीडियो क्लिपिंग वायरल हुआ उसको ट्रू बताया है। मैं कहाँ मना कर रहा हूँ? देखिए, वो जो विनोद कुमार यादव का जो इंटरेक्शन था वो मीडिया इंटरेक्शन था, और आप ध्यान से वीडियो क्लिपिंग को देखिए, वहाँ पे उन्होंने कहा है it should be completed by the end of March. वो खुद श्योर नहीं है और is likely to be scheduled है, ये इस शेड्यूल्ड नहीं है। तो ध्यान से देखिए, इन्होंने ग्रुप डी की भी तिथि की घोषणा कर दी, ये बहुत आश्चर्यजनक लगता है। दूसरी बात, मैं पीआईबी फैक्ट्स को नहीं नकारता हूँ, ठीक है। पीआईबी ने, मैं बोल रहा हूँ कि उन्होंने मीडिया इंटरेक्शन किया था, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 28 दिसंबर से ही एग्जाम होगा। मीडिया इंटरेक्शन में प्रेशर होता है, मैंने ये बात पहले भी बोली थी। अभी किसान लगातार 11 दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो एक प्रेशर है। सरकार ये नहीं चाहती है कि मीडिया में ये जारी हो जाए कि, क्योंकि मीडिया वालों ने पूछा कि सर ज्वाइनिंग कब तक होगी, तो उन्होंने झूठ बोल दिया कि सारी ज्वाइनिंग हो चुकी है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है, अभी तक पूरी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनको ज्वाइनिंग नहीं मिली है, कैंडिडेट्स को। दूसरी बात कि अगर वो ये बोल देंगे कि एग्ज़ाम जो है अब एक्सटेंड हो गया है, जनवरी से फरवरी से होगा, तो मीडिया ये जो है न्यूज़ के माध्यम से प्रेशर बनाएगी गवर्नमेंट पे। इसलिए उन्होंने एक बीच का रास्ता निकाला है। उन्होंने बड़ी चालाकी से इट शुड बी कंप्लीटेड बोला है ताकि वो बच जाए, लेकिन मैं उन्हें बचने नहीं दूंगा। एग्ज़ाम आपकी 28 दिसंबर से नहीं होने वाली है, आपकी परीक्षा जनवरी 25 जनवरी यानी by the end week of January या लास्ट वीक ऑफ जनवरी से शुरू हो रही है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये पंकज सर आपसे झूठ क्यों बोलेंगे? ये यही पंकज सर है जिन्होंने आपकी, जब आप डेढ़ साल दो साल से परीक्षा का इंतज़ार कर रहे थे, आप फ्रस्ट्रेट हो गए थे रेलवे की लेट लतीफ़ी के कारण और कोरोना के कारण, उसमें पंकज सर ने आपकी मदद की थी, लगातार आपको मोटिवेट किया था, ये भी बताया था कि दिसंबर में डेट अनाउंस्ड होगा, अनाउंस्ड हुआ। मैं डेढ़ साल से चिल्ला रहा था कि टीसीएस एग्जाम कराएगी, देख लीजिए एग्जाम टीसीएस नहीं कराई। तो समझदार इंसान को इशारा काफ़ी है, बेसिक सेंस लगाइए, ठीक है। आपकी परीक्षा 28 दिसंबर से नहीं, 25 जनवरी से होगी। इस बार टीसीएस परीक्षा ले रहा है, इसका पैटर्न बिल्कुल अलग होगा। मैं पिछली वीडियो में भी मैंने इसका जिक्र किया है और ये जो पैटर्न है बिल्कुल मेरे कोर्स के पैटर्न के आधार पे है। मेरा कोर्स उसी पैटर्न के आधार पे तैयार हुआ है। और एक चीज़ जान लीजिए, मैं आप सभी को एश्योर करता हूँ इन फ्रंट ऑफ यू कि मेरा जो क्वेश्चन है दस हज़ार क्वेश्चन अगर आपने ढंग से GK GS current affairs maths और रीजनिंग का कर लिया तो एक क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, मैं दावा करता हूँ। और यदि आपकी परीक्षा में उसमें से एक क्वेश्चन भी नहीं आया, ठीक है, अगर क्वेश्चंस नहीं लड़े तो आपके सारे पैसे रिफंडेड हो जाएंगे। ये कोई दूसरा चैनल नहीं बोल सकता है, ये मैं बोल रहा हूँ। मैं बार बार कहूँगा, I am not a salesman, मैं कोर्स नहीं बेच रहा हूँ, मैं आपकी मदद कर रहा हूँ। इसे समझने की कोशिश कीजिए, नहीं तो बाद में जब आप परीक्षा केंद्र से लौटेंगे तो बहुत अफसोस होगा। सात हजार प्लस विद्यार्थियों ने, जिन विद्यार्थियों ने कोर्स को खरीदा है वो सी बी टी वन तो क्वालिफाई है उनका, सी बी टी टू के प्रमुख दावेदार हैं और बाकी उनकी और मदद की जाएगी करेंट अफेयर्स जब, जब तक उनकी परीक्षा नहीं हो जाती है सी बी टी टू की, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यदि आपको कोर्स में इंटरेस्टेड है तो कोर्स को एक्सटेंड कर दिया गया है पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक। यदि आपको कोर्स खरीदना है तो साढ़े चार हज़ार पेमेंट करने होंगे। G K G S current affairs, maths और रीजनिंग दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अकाउंट डिटेल्स दे दे रहा हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर दे दे रहा हूँ। उस अकाउंट डिटेल्स पे पेमेंट करके मुझे मेरे WhatsApp नंबर पे स्क्रीनशॉट भेजिए और मैं मुझे फ़ोन कर लीजिए कि सर मेरा पेमेंट हो गया है, मैं CONFIRM करूँगा और इमीडिएटली आपको WhatsApp के थ्रू पीडीएफ फॉर्मेट में, कंप्यूटर प्रिंटेड फॉर्म में ये पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। Thank you.